जय माँ लक्ष्मी फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सिंधियों की famous traditional dish sindhi kadhi. चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाएंगे। इसको बनाने के लिए आमतौर पर इस तरह का बर्तन यूज़ किया जाता है जिसे सिपरी भी बोलते हैं, लेकिन मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है तो मैं आपको कुकर में बनाकर दिखाऊंगी। इसके लिए यहाँ मैंने कुकर में एक बड़ा चम्मच जितना तेल गरम कर लिया है। इसमें आधा चम्मच जितना जीरा डाला है, चौथाई चम्मच जितना यहाँ मैंने दाना मेथी डाली है और थोड़ी सी हींग डाली है। जीरा लाल हो गया है। अब हम इसमें बेसन डालेंगे। यहाँ मैंने डेढ़ बड़ा चम्मच जितना बेसन डाला है, जिस चम्मच से हम सब्जी हिलाते हैं वो भर के डेढ़ बड़ा चम्मच जितना बेसन डाला है। और अब हम बेसन को लो फ्लेम पर अच्छे से भुनेंगे। इस बेसन को हमें लो फ्लेम पर ही भुनना है, यही इस कढ़ी की खासियत है। आप बेसन को जितना अच्छा भुनेंगे आपकी कढ़ी उतनी अच्छी बनेगी। लो फ्लेम पर चलाते हुए हमें इसको भुनना है। यहाँ पे मुझे भुनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। और यहाँ मैंने imli ली है थोड़ी सी। वैसे ट्रेडिशनली इस कढ़ी में कुकम का यूज़ किया जाता है, कई लोग imli का यूज़ भी करते हैं। आज मैं imli के साथ बनाऊंगी। मैंने imli में आधा गिलास जितना पानी डाल के इसे एक तरफ दूसरे गैस पे रख दिया है। इसमें हमें imli का पानी डालना है कढ़ी में, इसके लिए। और ये देखिए मैंने काफ़ी अच्छे से बेसन को भुन लिया है। इसको भुनते हुए लगभग मुझे दस मिनट हो गए हैं। यहाँ मैंने थोड़ी सी लाल मिर्ची डाली है कश्मीरी, इससे कलर अच्छा आएगा। कलर आप अपने हिसाब से थोड़ा सा लाइट और डार्क कर सकते हैं। अब आप यहाँ हम पानी डालेंगे इसमें जितना हमें आवश्यकता लगेगी। ये कढ़ी थोड़ी पतली ही होती है तो उस हिसाब से मैंने यहाँ दो लोटा भर के पानी डाल दिया, यानी चार ग्लास जितना। और स्वाद अनुसार मसाले डाले हैं, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और नमक वगैरह डाल दिया है मैंने इसमें। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। मुझे थोड़ी सी कढ़ी गाढ़ी लग रही है क्योंकि अभी जैसे जैसे पकेगी थोड़ी गाढ़ी होगी, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। यहाँ मैंने कुछ सब्जियां ली हैं क्योंकि इस कढ़ी में काफ़ी सारी सब्जियां डलती हैं, तो मेरे पास जो सब्जियां अवेलेबल है मैंने वो ले ली हैं। वैसे इसमें आमतौर पर काफ़ी सारी सब्जियां डाली जाती हैं। यहाँ मैंने आलू लिए हैं और गुआर फली ली है, फूल गोभी ली है। इस सब्जी में आप सिंगरी डाल सकते हैं, जिसे सिंधी में सिंगरी बोला जाता है।
और टिंडसी डाल सकते हैं, बैंगन डलता है इसमें, भिंडी डलती है, जो सब्जियां आप चाहें इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ इसमें आलू, ग्वारफली, फूल गोभी, सिंगरी डाली है और इसमें मैं भिंडी और बैंगन भी डालने वाली हूँ। इनको थोड़ा सा हल्का सा एक दूसरे बर्तन में इस तरह से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि भिंडी में चिपचिपापन होता है और बैंगन भी थोड़ा सा क्रिस्पी होने पर अच्छा लगेगा। तो दोनों चीज़ों को मैं अच्छे से एक बार फ्राई कर लूँगी हल्का सा इस तरह से चलाते हुए। ये देखिए काफ़ी हद तक ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। और कढ़ी को मैंने दूसरे गैस पर रख दिया था, लगातार ये पक रही है लो फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे। और इसमें मैंने एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाली है। अगर आपके पास कसूरी मेथी हो तो ज़रूर से डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आता आता है उससे। और यहाँ मैंने सभी चीज़ें डाल दी हैं। ये जो imli का पानी मैंने बनाया था वो इसमें डाल देंगे अच्छे से। और अब इस कढ़ी को पकते हुए कम से कम 10 मिनट हो गए हैं लो फ्लेम पे, तो ये अच्छे से पक गई है, अच्छी सी खुशबू आ रही है पूरे घर में। बस इसे एक बार हम चला लेंगे। ये देखिए अच्छे से पक गई है। और ये जो मैंने भिंडी और बैंगन फ्राई करके रखे थे वो अब इसमें डाल देंगे। और अब दो मिनट के लिए और कढ़ी को हम पकने देंगे। ये देखिए मीडियम गैस पर है अभी कढ़ी। और यहाँ मैंने कुछ धनिया की पत्ती डाल दी है, हरे धनिया की पत्ती इस टाइम पर आप डालेंगे पकते वक्त तो इसका अच्छा फ्लेवर आता है उठ के। तो लीजिए फ्रेंड्स, सिंधी कढ़ी तैयार है। फ्रेंड्स, आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. जय मां लक्ष्मी।